प्रिय विद्यार्थियों और प्रतिभागियों, सादर नमस्कार। मैं प्राध्यापक शांतिलाल बिश्नोई मेरे YouTube channel SLB Hindi tricky पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे वाच्य। अनेक विद्यार्थियों और परीक्षार्थियों की यह विशेष मांग रही है कि हमें आसान तरीके से वाच्य समझाया जाए, तो आज हम पढ़ेंगे वाच्य के बारे में। तो वाच्य को जैसा कि विदित है, अंग्रेजी में वाच्य को वॉइस भी कहा जाता है और वॉइस आज हम यहाँ पे पढ़ेंगे। अब देखिए शाब्दिक अर्थ क्या होता है वाच्य का। वाक्य में प्रयुक्त क्रिया का वह रूप, वाक्य में प्रयुक्त क्रिया का वह रूप। हमें क्रिया देखनी है, क्रिया के आधार पर हमें यह तय करना है कि वाक्य में प्रधानता किसकी है, कर्ता की है, कर्म की है या भाव की है। और इसका बोध कराने वाले जो कारक है उनको अपन वाच्य कहते हैं। दूसरी परिभाषा मैंने और दी है, दूसरी परिभाषा मैंने क्या दी है यहाँ पे देखिए आप कि वाक्य में कर्ता, कर्म और भाव की प्रधानता बताने वाले क्रिया के रूप को वाच्य कहते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि क्रिया का वह रूप जिसके द्वारा हमें यह पता लगे कि कोई भी वाक्य है उसमें प्रधान कौन है, कर्ता है, कर्म है या भाव है। और प्रधानता का पता कैसे लगेगा? प्रधानता का पता ऐसे लगेगा कि क्रिया का लिंग, वचन और पुरुष, क्रिया का लिंग, वचन और पुरुष कर्ता के अनुसार आ रहा है या कर्म के अनुसार आ रहा है या फिर भाव के अनुसार आ रहा है। जिस वचन, जिस लिंग और जिस पुरुष का कर्ता है उसी के अनुसार क्रिया होगी, तो वह कर्ता के अनुसार है तो कर्तृवाच्य, कर्म के अनुसार है तो कर्मवाच्य, और यदि भाव के अनुसार है तो भाववाच्य। अब आगे चलकर देखते हैं कि वाच्य कितने प्रकार के होते हैं। तो हिंदी में वाच्य मुख्यतः तीन प्रकार के माने गए हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। कर्तृवाच्य का मतलब साफ है कि इसमें प्रधान कर्ता होगा, कर्मवाच्य का कर्म प्रधान होगा और भाववाच्य का भाव प्रधान होगा। देखिए कर्तृवाच्य, जब वाक्य में प्रयुक्त क्रिया का सीधा और प्रधान संबंध कर्ता से हो, अर्थात क्रिया का लिंग, वचन कर्ता के अनुसार प्रयुक्त होते हैं तो उन्हें कर्तृवाच्य कहते हैं। कहने का तात्पर्य है कि वाक्य में क्रिया है वह किसके अनुरूप प्रयुक्त हो, कर्ता के अनुरूप। देखिए उदाहरण के द्वारा, जैसे उदाहरण है, लड़का दूध पीता है और लड़कियां दूध पीती है। यहाँ पे लड़का एक वचन है, यहाँ पे लड़कियां बहुवचन है, यहाँ पे लड़का पुल्लिंग है, तो यहाँ पर भी पीता है क्रिया पुल्लिंग और एक वचन की है। यहाँ पे लड़कियां बहुवचन है तो पीती है, यहाँ पर भी लड़कियां शब्द है उसी के अनुरूप स्त्रीलिंग की ही क्रिया आई है। यह भी स्त्रीलिंग, यह भी स्त्रीलिंग, यह पुल्लिंग और यह भी पुल्लिंग। कहने का तात्पर्य यह है कि जिस लिंग, वचन और पुरुष का कर्ता होगा उसी की क्रिया आती है, तो वह होता है कर्तृवाच्य। एक्सप्लेन देखिए, प्रथम वाक्य में पीता है क्रिया लड़का के अनुसार पुल्लिंग और एक वचन की है, जबकि दूसरे वाक्य में पीती है क्रिया कर्ता लड़की के अनुसार स्त्रीलिंग और बहुवचन की है। नोट, कई बार क्या होता है कि आदर प्रकट करने के लिए भी सदैव बहुवचन की क्रिया आ जाती है। जैसे आप शब्द एक व्यक्ति के लिए हम आदर के लिए प्रयुक्त करते हैं कि आप जा रहे हैं, तो यह एक व्यक्ति हो सकता है, लेकिन जा रहे हैं यह क्रिया बहुवचन की आई है, तो यह आदर प्रकट करने के लिए आए आप शब्द के लिए आई है। वरना क्या होता है कि कर्तृवाच्य में क्रिया कर्ता के अनुसार, यदि कर्ता एक वचन है तो क्रिया भी एक वचन की आती है, लेकिन यहाँ पर आप शब्द है वो बहुवचन माना जाएगा, एक होने के बाद भी बहुवचन माना जाएगा और बहुवचन की क्रिया आएगी, क्योंकि हम यहाँ पे क्या प्रकट कर रहे हैं, हम यहाँ पे आदर प्रकट कर रहे हैं। वाच्य नंबर दो, कर्मवाच्य। कर्मवाच्य में क्या है कि जब वाक्य में जब वाक्य में प्रयुक्त क्रिया का सीधा संबंध वाक्य में प्रयुक्त कर्म से होता है, अर्थात क्रिया का जो लिंग है, वचन है, वो कर्ता के अनुसार न होकर किसके अनुसार है, कर्म के अनुसार है, तो वहां पे होता है कर्मवाच्य। जैसे देखिए आप उदाहरण के द्वारा, उदाहरण क्या कह रहा है कि कर्मवाच्य सदैव सकर्मक क्रियाओं का ही होता है। कर्मवाच्य सकर्मक क्रियाओं का क्यों होता है? कि क्योंकि सकर्मक क्रिया की परिभाषा क्या होती है कि जिसमें कर्म हो, कर्म है तो वह क्रिया कैसी है, सकर्मक क्रिया है। और सकर्मक क्रिया कर्म होने पर होती है, तो सीधी सी बात है कि कर्मवाच्य है वो हमेशा सकर्मक क्रियाओं का होगा, क्योंकि इसमें प्रधानता किसकी होती है, कर्म की होती है। उदाहरण देखिए, उदाहरण नंबर एक, राम ने चाय पी, राम कर्ता, पी क्रिया और चाय कर्म। सीता ने दूध पिया, सीता कर्ता, दूध कर्म और पिया क्रिया। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं कि राम के अनुसार क्रिया पी नहीं आई है, पी किसके अनुसार आई है, चाय के अनुसार। चाय स्त्रीलिंग है तो क्रिया स्त्रीलिंग की आई है। सीता ने दूध पिया, सीता स्त्रीलिंग है लेकिन पिया पुल्लिंग क्रिया आई है। पुल्लिंग क्यों आई है कि यहाँ पर पिया क्रिया किसके अनुसार आई है, दूध के अनुसार। दूध पुल्लिंग है तो क्रिया भी पुल्लिंग। तो हमने पढ़ा कि लिंग, वचन यदि कर्म के अनुसार आ रहा है क्रिया का तो वह कर्मवाच्य होगा। और यहाँ पे आप दोनों उदाहरणों में देखिए, राम पुल्लिंग होते हुए भी क्रिया स्त्रीलिंग की क्यों आ रही है? क्योंकि कर्म स्त्रीलिंग है। सीता स्त्रीलिंग होते हुए भी क्रिया पुल्लिंग की क्यों आ रही है? क्योंकि दूध पुल्लिंग है। इसलिए अब आप यहाँ पे एक्सप्लेन देखिए कि उपयुक्त प्रथम वाक्य में क्रिया पी स्त्रीलिंग बहुवचन स्त्रीलिंग एक वचन है, जो वाक्य में प्रयुक्त कर्म चाय स्त्रीलिंग एक वचन के अनुसार आई है। तो द्वितीय वाक्य में प्रयुक्त पिया पुल्लिंग एक वचन में है, जो वाक्य में प्रयुक्त कर्म दूध पुल्लिंग और एक वचन के अनुसार आई है। तो यहाँ पर यह बात क्लियर हो जाती है। अब कर्मवाच्य की दो स्थितियां होती है, एक होती है कर्ता युक्त कर्मवाच्य और एक होती है कर्ता रहित कर्मवाच्य। अब कर्मवाच्य में वाक्य दो प्रकार के होते हैं, उनमें कर्म तो होंगे ही होंगे, लेकिन कुछ वाक्य ऐसे होते हैं जिसमें कर्ता, कर्म और क्रिया तीनों होते हैं, लेकिन कुछ वाक्य ऐसे होते हैं जिसमें कर्म और क्रिया ही होते हैं, कर्ता नहीं होता। तो ऐसे वाक्य आप देखिए, जैसे मैं यहाँ पे उदाहरण के तौर पर आपको दे रहा हूँ कि पुस्तक पढ़ी जाती है, पुस्तक पढ़ी जाती है, तो यहाँ पर पढ़ी जाती तो क्रिया है, लेकिन पुस्तक क्या है? कर्म है, लेकिन यहाँ पर कर्ता नहीं है। तो यह बात हुई कर्ता रहित कर्मवाच्य की। और राम द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है, तो राम कर्ता, पुस्तक कर्म और पढ़ी जाती क्रिया, तो यहाँ पर कर्ता युक्त कर्मवाच्य का दूसरा उदाहरण और पहला उदाहरण है कर्ता रहित कर्मवाच्य का। अब अपन पढ़ते हैं भाववाच्य। भाववाच्य में क्या है कि जब वाक्य में प्रयुक्त क्रिया न तो कर्ता के अनुसार होती है और न ही कर्म के अनुसार होती है, बल्कि असमर्थता के भाव के साथ, असमर्थता के भाव के साथ होती है, तो वहां भाववाच्य होता है। कहने का अर्थ है कि क्रिया होगी वो न तो कर्ता के अनुसार आएगी और न ही वह कर्म के अनुसार आएगी, बल्कि असमर्थता के भाव के साथ आएगी और उसमें सदैव क्रिया कैसी होगी? सदैव क्रिया होगी, वो होगी पुल्लिंग, अन्य पुरुष और एक वचन की क्रिया होगी। तो यहाँ पर आप देखिए, यथा उदाहरण के तौर पर देखिए, उदाहरण क्या कह रहा है कि आंखों में दर्द के कारण मुझसे पढ़ा नहीं जाता। अब आंखों में दर्द के कारण मुझसे पढ़ा नहीं जाता, यहाँ पर न कर्म का कोई मतलब है, न कर्ता का कोई मतलब है, क्रिया है वो सदैव अन्य पुरुष की और एक वचन की है और पुल्लिंग की क्रिया आती है। इस स्थिति में अकर्मक क्रिया का ही प्रयोग होता है। कहने का तात्पर्य है कि भाववाच्य है उसमें मुख्यतः अकर्मक क्रिया का ही प्रयोग होता है। भाववाच्य मुख्यतः अकर्मक क्रिया का होता है, लेकिन भाववाच्य की एक अन्य स्थिति यह भी होती है कि भाववाच्य की एक अन्य स्थिति यह है कि यदि क्रिया सकर्मक हो, क्रिया सकर्मक कब होगी? जब उसमें कर्ता और कर्म दोनों होंगे और दोनों विभक्ति चिन्ह से जुड़े हुए होंगे, जिनको अपन कहते हैं त्रियक। यदि कर्ता और कर्म दोनों हैं और दोनों विभक्ति चिन्ह से जुड़े हैं तो वहां पर सकर्मक क्रिया भी होती है भाववाची में, और ऐसी दशा में क्रिया सदैव पुल्लिंग, अन्य पुरुष, एक वचन और भूतकाल की होगी। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है आपके लिए ये। क्यों? क्योंकि हमेशा ऐसी दशा में देखिए आप, भाववाच्य है, लेकिन भाववाच्य में क्या है कि एक दूसरी स्थिति बताई है जिसमें सकर्मक क्रिया होती है, कर्ता और कर्म दोनों होते हैं, लेकिन कर्ता और कर्म दोनों विभक्ति युक्त होते हैं। जैसे राम ने रावण को, तो यहाँ पर भी विभक्ति युक्त है और यहाँ पर भी विभक्ति युक्त है। ऐसी दशा में उनको कहा जाता है त्रियक। और ऐसी स्थिति जहां पर बन जाती है वहां पे क्रिया ध्यान रखिए सदैव पुल्लिंग अन्य पुरुष, सदैव पुल्लिंग अन्य पुरुष, एक वचन और भूतकाल की क्रिया होती है। जैसे उदाहरण आपने देखे, राम ने रावण को मारा, तो यहाँ पर दोनों विभक्ति चिन्ह है। लड़कियों ने अपराधियों को पीटा, तो यहाँ पर ने और को दोनों विभक्ति चिन्ह है। तो ऐसी दशा में हमेशा यह स्थिति होती है। चलिए आगे देखते हैं। अब है वाच्य परिवर्तन कैसे किया जाता है। यदि कर्तृवाच्य से भाववाच्य बनाना है तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसमें कर्ता को गौण बताकर कर्म की प्रधानता बताई जाती है, क्योंकि कर्तृवाच्य से हम क्या बना रहे हैं, कर्मवाच्य, और कर्मवाच्य बना रहे हैं तो सीधी बात है कर्ता को क्या करना पड़ेगा, गौण, और कर्म को क्या करना पड़ेगा, प्रधान। और ये स्थिति दो प्रकार से की जाती है। पहली स्थिति क्या है कि कर्ता को करण कारक या माध्यम के रूप में प्रयुक्त करके। करण कारक में क्या होता है, से या के द्वारा। तो हम कर्ता को, जैसे राम पुस्तक पढ़ता है तो अपन क्या कर देंगे कि राम के द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है, तो राम को हम क्या कर देंगे, करण कारक। राम को अपन क्या बना देंगे, एक माध्यम बना देंगे। ऐसा करके कर सकते हैं, या फिर उस कर्ता के साथ से ये द्वारा विभक्ति लगाकर भी कर्ता का अपन लोप कर सकते हैं। या तो कर्ता का लोप कर दो, पुस्तक पढ़ी जाती है, कर्ता का लोप हो गया, और या फिर से या द्वारा शब्द भी लगाया जा सकता है। यथा आप देखिए, उदाहरण देखिए, राम पत्र लिखेगा, राम पत्र लिखेगा, क्या लिखेगा, पत्र। अब क्या है, कर्तृवाच्य से अपने को किसमें बनाना है, कर्मवाच्य में। राम पत्र लिखेगा, क्या लिखेगा, पत्र लिखेगा। अब इसको कर्मवाच्य में करना है तो अपने क्या करते थे, राम द्वारा पत्र लिखा जाएगा, इसको अपने कर्मवाच्य में बदल लिया। जैसे कर्तृवाच्य के उदाहरण है, कर्मवाच्य के उदाहरण आप उदाहरण से देखिए, उदाहरण नंबर एक, दो और तीन। कलाकार मूर्ति गढ़ता है, कलाकार मूर्ति गढ़ता है, कलाकार द्वारा मूर्ति गढ़ी जाती है। वह पत्र लिखता है, उसके द्वारा पत्र लिखा जाता है। प्रशांत ने पुस्तक पढ़ी, प्रशांत द्वारा पुस्तक पढ़ी गई। अब देखो यहाँ पे ये एक करेक्शन है, यहाँ पे प्रशांत ने पुस्तक पढ़ी, तो यहाँ पे पढ़ी शब्द है, इसको अपन प्रशांत पुस्तक पढ़ता है भी कर सकते हैं। दूसरा, कर्तृवाच्य से भाववाच्य कैसे बनाया जाता है? कर्तृवाच्य से भाववाच्य बनाते समय कर्ता के साथ ले से लगाया जाता है। कर्तृवाच्य से अपन क्या बना रहे हैं? भाववाच्य, तो से लगाया जाता है, या कर्ता का उल्लेख ही नहीं होता, किंतु कर्ता का उल्लेख न होने की स्थिति तब होती है जब मूल कर्ता सामान्य व्यक्ति हो। साथ ही मुख्य क्रिया के पूर्व कृदंती कर्मों के बाद संयोगी क्रिया जा लगती है। संयोगी क्रिया क्या होती है? जो एक क्रिया के साथ लगकर उसका सहयोग देकर उस क्रिया को पूर्ण करती है। उदाहरण देखिए आप, उदाहरण से समझ में आ जाएगा। मैं अब चल नहीं पाता, यह एक कर्तृवाच्य है, क्योंकि यह पाता क्रिया किसके अनुसार आ रही है? मैं के अनुसार। जबकि भाववाच्य में क्या है? भाव है, वह हमेशा क्रिया एक जैसी रहेगी, चाहे पुल्लिंग है चाहे स्त्रीलिंग है। जैसे मुझसे चला नहीं जाता, गर्मियों में लोग खूब नहाते हैं। अब नहाते हैं ये लोगों के अनुसार आई ये क्रिया, लेकिन यहाँ पे गर्मियों में खूब नहाया जाता है, क्रिया ऊपर की देखिए नहीं जाता, यहाँ पे नहाया जाता और नीचे नहीं जा सकता, मतलब सब क्रियाएं एक जैसी आ रही है। वे गाना, वे गा नहीं सकते तो उनसे गाया नहीं जाता। तो कुल मिलाकर जो नकारात्मकता भाव होता है, असमर्थता का भाव होता है, वो हमेशा भाववाच्य में होता है। आगे कर्मवाच्य और भाववाच्य से कर्तृवाच्य कैसे बनाते हैं? तो कर्तृवाच्य में कर्ता की प्रधानता होती है, जबकि कर्मवाच्य में कर्म की प्रधानता होती है। अब कर्मवाच्य से कर्तृवाच्य बनाते समय पुनः कर्ता के अनुसार क्रिया प्रयुक्त कर देंगे। तो देखो, कर्मवाच्य से अपन भाववाच्य बना रहे हैं, कर्मवाच्य से अपन कर्तृवाच्य बना रहे हैं, तो वापस कर्तृवाच्य बनाते वक्त हम कर्ता को प्रधानता दे देंगे। और कर्तृवाच्य से यदि भाववाच्य बना रहे हैं तो हम कर्म को प्रधान, कर्तृवाच्य से यदि कर्मवाच्य बना रहे हैं तो हम कर्म को प्रधानता दे देंगे। जैसे उदाहरण देखिए यहाँ पे, उसके द्वारा पत्र लिखा जाएगा, यह है कर्मवाच्य, उसके द्वारा पत्र लिखा जाएगा, और इसका कर्तृवाच्य करते ही हम कर्ता को प्रधानता दे देंगे कि वह पत्र लिखेगा। बच्चों द्वारा चित्र बनाए गए, तो क्या बनाए गए? चित्र बनाए गए। यहाँ पर चित्र की प्रधानता है, जबकि यहाँ पर हम बच्चों को प्रधानता दे देंगे, बच्चों ने चित्र बनाए। गधे द्वारा बोझा ढोया गया, ढोया क्या गया? बोझा, प्रधानता इसकी है, लेकिन हम कह देंगे गधे ने बोझा ढोया। अब यहाँ पर कुछ विशेष बातें लेकर मैं आपके लिए उपयोग प्रस्तुत हुआ हूँ, जिनका आप ध्यान रखोगे तो आराम से आप वाच्य के प्रश्न हल कर पाओगे। कर्मवाच्य सदैव सकर्मक क्रिया का होता है, ध्यान रखें। कर्मवाच्य का उदाहरण है तो उसमें कर्म होगा ही होगा।
उदाहरण विशेष नंबर दो, भाववाच्य मुख्यतः अकर्मक क्रिया का होता है। भाववाच्य मुख्यतः अकर्मक क्रिया का होता है, परंतु कर्ता कर्म दोनों त्रियक, हमने पीछे पढ़ा, दोनों त्रियक यानी विभक्ति युक्त होने पर, पर वह क्रिया सकर्मक मानी जाती है। और सकर्मक क्रिया ऐसी हो वहां पर क्रिया होगी वो सदैव अन्य पुरुष, पुल्लिंग, एकवचन और भूतकाल की होगी। बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए, नोट करके रखें। विशेष नंबर तीन क्या कहता है कि कर्तृवाच्य अकर्मक, सकर्मक अन्य सभी प्रकार की क्रियाओं का होता है। कर्तृवाच्य, कर्तृवाच्य अकर्मक क्रियाओं का भी होता है, सकर्मक क्रियाओं के साथ अन्य जितनी भी प्रकार की क्रियाएं हैं उनमें कर्तृवाच्य का प्रयोग होता है। तो ये तीनों में थोड़ा डिफरेंस करने के लिए, थोड़ा अंतर करने के लिए थोड़ी इनकी तीनों की पहचान थी। विशेष नंबर चार देखिए, भाववाच्य का प्रयोग निषेध, नकारात्मकता के रूप में मिलता है। अधिकतर जहां पर नकारात्मकता का भाव होता है वहां पर भाववाच्य होता है। वाच्य के अनुसार ही क्रिया का प्रयोग किया जाता है। जैसा वाच्य है उसी के अनुसार क्रिया, यानी कर्म की प्रधानता तो कर्म के अनुसार, कर्ता की प्रधानता तो कर्ता के अनुसार, और भाव की प्रधानता तो भाव के अनुसार। और इसी को आधार बनाकर संस्कृत में इनको तीन नाम दिए गए हैं, कर्तृ प्रयोग, कर्मणि प्रयोग और भाव प्रयोग। अब एक शब्द आता है वाच्य में, अन्विति प्रयोग। अब अन्विति क्या है? देखिए, अन्विति शब्द का अर्थ होता है अनुगमन। हिंदी में क्रिया रूपों की अनुवृत्ति उसके लिंग, वचन, पुरुष का निर्धारण तीन प्रकार से होता है। कहने का तात्पर्य यह है कि क्रिया है उसका निर्धारण कैसे हो। क्रिया का निर्धारण कर्म के अनुसार हो, क्रिया का निर्धारण कर्ता के अनुसार हो, या क्रिया का निर्धारण भाव के अनुसार हो। इन तीनों का निर्धारण करने का जो कर्म होता है, जो तरीका होता है, उसे अपन कहते हैं अन्विति प्रयोग। जैसे कर्तृ प्रयोग, क्रिया के लिंग, वचन और पुरुष किसके अनुसार होंगे? ठीक कर्ता के लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार। यदि कर्तृवाच्य है तो उसमें हमेशा क्रिया का लिंग, वचन और पुरुष कर्ता के लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार होगा। यदि कर्मणि प्रयोग, कर्म का प्रयोग हुआ है, कर्मवाच्य है, तो क्रिया का लिंग, वचन और पुरुष सदैव कर्म के लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार होगा। और यदि भाववाच्य है, भावे प्रयोग है, तो न तो क्रिया कर्ता के लिंग वचन और पुरुष के अनुसार होगी, न ही वह कर्म के अनुसार होगी, बल्कि वह सदैव यदि भाव की प्रधानता है किसी वाक्य में तो ऐसी दशा में क्रिया सदैव एक वचन, पुल्लिंग और अन्य वचन की होगी। यह पहचान है प्रिय विद्यार्थियों और प्रतिभागियों, सभी तीनों के तीन वाच्य में यह पहचान है और इस पहचान को क्लियर करके आप आसानी से किसी प्रकार का अपना कंफ्यूज वाच्य परिवर्तन से संबंधित आप दूर कर सकते हैं। तो यह आज की क्लास का अपना शीर्षक था वाच्य परिवर्तन। मैंने पूर्ण तन्मयता के साथ, आसान से आसान तरीके के साथ, संपूर्णता के साथ इस चैप्टर को समझाने की आपको कोशिश की। फिर भी यदि आपको किसी प्रकार की शंका है तो आप ज़रूर इसके बारे में राय लें। हर वीडियो अपलोड के साथ मेरे आपको व्हाट्सएप नंबर मिलेंगे, कॉन्टैक्ट नंबर मिलेंगे, यूट्यूब का आपको लिंक मिलेगा, वहाँ जाकर आप कमेंट में अपनी बात रख सकते हैं या पर्सनली मुझे मैसेज करके आप इसका समाधान चाह सकते हैं। मेरा एक ही उद्देश्य है कि आपका जो भी चैप्टर है, आपका जो भी कंफ्यूज है वो क्लियर हो, और यदि आपको कोई बात मेरे मार्फत समझ में आती है और मैं आपका मार्गदर्शन कर पाता हूँ तो इससे बड़ी खुशी मेरे लिए कोई हो ही नहीं सकती। मैं आपसे पुनः यह चाहूँगा कि आप अधिक से अधिक विद्यार्थियों और प्रतिभागियों तक यह लिंक पहुंचाएं, यह यूट्यूब चैनल पहुंचाएं, उनको आप अधिक से अधिक लाइक, शेयर और कमेंट करने के लिए कहें। और आपसे मेरा निवेदन रहेगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, सदस्य बनें और, और अधिक से अधिक लोगों को इसका सदस्य बनाएं, ताकि जैसी ही अपनी सदस्य संख्या हज़ार के पार होगी तो हम कोशिश करेंगे कि हर क्लास आपको लाइव दर्शाएं। लाइव क्लास के माध्यम से आपका मैं और मार्गदर्शन कर पाऊंगा। इन्हीं शब्दों के साथ आपके उज्जवल भविष्य की शुभकामना के साथ जय हिंद, जय भारत।